नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर नखिल आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है मेरे यूटूब चैनल पे दोस्तों आजकल के जमाने में देखा जा रहा है 14-15 वर्स की उम्र में बच्चे को मास्टरवेशन की आदत हो जाती है वहां सेक्सल एव्यूस करने रखते हैं असलील हर्तकत करने के कारण, हस्त मैथून करने के कारण उनके सरीर में धीरे धीरे करके कमजोरी आ जाती है सेक्स करने में बहुत ज़्यादा वहां नाकामिल हो जाते हैं यहां तक कि यह देखा गया है कि 20 से 25 वर्स की उम्र के नोजबान भी सांधी को संतुस्ट नहीं कर पाते हैं। इसके पीछे होने के मुख कारण या होता है, बच्पन में की गई गलतिया, मास्टर वेशन के कारण वगेरा वगेरा जो हरकते वहां करते हैं, इसके कारण वहां पार्टनर को संतुस्ट नहीं कर पाते हैं, उनके सरीर में कमजोरी आ जाती है, उनका जो लिंग होता है वहां धीला हो जाता है, इस पर मोटोरिया के सिकार हो जाते हैं, सीगर पतन की प्राबलम हो जाती है, ED की समस्या से सिकार हो जाते हैं, इन medicine का use, patients के symptoms के अधार पर किया जाता है यदि मैं आपको medicine बताओं, तो stephysgiria, selenium, kalidium, agnascastus, ये जो सारी तमाम medicine है यदि patients के symptoms के अनुशार, यदि patients को medicine दी जाती है, तो patients को यहाँ पूरी तरह से ठीक कर देती है आज के इस वीडियो में इसी तरह की एक medicine के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ, जिसका नाम है दोस्तो निफरल्यूटियम निफरल्यूटियम इन तमाम समश्याओं को ठीक करने के लिए इस medicine का use किया जाता है यहाँ जो medicine है यदि आप अपने symptoms को match करके यहाँ medicine आप लेते हैं तो आपकी जो भी complaints होती है बहाँ धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाता है आज के इस वीडियो में मैं आपको निफरल्यूटियम medicine के बारे में पूरी जानकारी दूँगा इस medicine का use आपको किस तरह से करना है किन-किन medicine के साथ इसकी तुलना की जाती है medicine यूज करते समय हमें क्या-क्या परेच करने चाहिए और क्या symptoms हमें देखने को मिलेंगे तो निफरल्यूटियम medicine का हमें यूज करना चाहिए पहरे नंबर पे आता है दोस्तो पैनिस में कमजोरी होना जिन पैसेंटों का लिंग पूरी तरह से खड़ा नहीं हो पाता है बहुत ज़दा बीकनेस उन्हें आ जाती है कमजोरी आ जाती है साथी को संतुस्ट नहीं कर पाते हैं तो उसमें निफर लूटियम medicine का यूज मदर टिंचर फार्म में किया जाता है इस medicine का यूज मदर टिंचर फार्म में एक कप पानी में 20 बून सुबा 20 बून दो फैर में 20 बून रात में कंटीनू कम से कम 3 महने तक patients को medicine दी जाती है patients की जो complain होती है अब धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है जिस patient को इसे nightfall कहा जाता है जिन patient को nightfall के सिकार होते है masturbation की आदत के कारण सरीर में weakness आ जाती है nightfall की समस्या से सिकार हो जाते हैं काफी medicine बहा यूज करते हैं फिर भी उनको relief नहीं होता है newfalutium उनके लिए रामबाण की तरह काम करती है mother tincter form में इस medicine का use किया जाता है आपने देखा होगा कुछ patients ऐसे होते हैं जो stool pass करने जाते हैं याने की lettering करने जाते हैं और थोड़ा सा ताकत लगाने के पाद हलका सा semen discharge होता है वीर निकलाता है तो उसमें newfalutium medicine का use किया जाता है जिसे काफी long time तक mother tincter form में इस medicine का use किया जाता है और भी symptoms match करके another medicine डॉक्टर की सला के अनुसार दिया अप लेते हैं तो complaints से धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है नेक्स्ट सम्टम की अधी हम बात करें तो जिन पैसेंटों को डैरिया की problem सो जाती है डैरिया पतले करर के दस्त उन्हें हमेशा हुआ करते हैं और उनके कारण जब weakness सरीर में आ जाती है धीरे धीरे करके कमजोरिया उनके सरीर में आने लगती है तो उस कमजोरी को ठीक करने के लिए निफर लूटियम मदर टिंचर फार्म में यूज किया जाता है तो compliance धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है जिन पैसेंटों को भी sexual weakness हमेशा बनी रहती है काफी लंबे समय से बहाँ परिशान रहते हैं बच्पन की गलतियों के कारण इस समश्या से बहाँ सिकार रहते हैं 37 को पूरी तरह से संतुस्ट नहीं कर पाते हैं तो निफर लूटियम का मैडसिन उसमें यूज किया जाता है दोस्तों यहाँ sexual weakness के साथी साथ हमारे सरीर के और भी ऐसे symptoms होते हैं जिनको यहाँ cover करके चलती है तो मैं आपको और भी symptoms बता दे रहा हूँ तो और भी symptoms आप match कर लीजिए आपके सरीर के और match करके आप इस medicine का यूज कर सकते हैं और भी symptoms की यदि हम यहाँ पे बात करें जो जिन patient को भी typhoid की problem हो जाती है आपने देखा होगा बहुत सारे patients ऐसे हैं जो typhoid से suffer करते हैं और typhoid के बाद उनके सरीर में weakness आजाती है sexual weakness आजाती है कमजोरी आजाती है तो उसमें newfalutium यदि patients को medicine दी जाए और कुछ समय के लिए patients को medicine दी जाए तो उनकी जो complaints होती है बहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाती है आपने देखा होगा कुछ ऐसे patients होते हैं जो बचपन की गलतियों की कारण उनका जो penis होता है retract हो जाता है यानि की छोटा हो जाता है तो sidonia bulgaris mother tincture और newfalutium का mother tincture patients को दी जाए तो patients की जो complaints होती है बहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाती इतनी effective newfalutium medicine है इस medicine का यदि हम comparison की बात करें तो agnes casters mother tincture के साथ और newfalutium mother tincture और selenium medicine के साथ इसका comparison किया जाता है तीन तरह की ऐसी medicine होती है जिसका difference हमें देखने को मिलता है यदि penis में धीलपन है तो उसमें newfalutium only for medicine का यूज किया जाता है यदि importancy का patients शिकार हो जाता है तो newfalutium plus agnes casters mother tincture का यूज किया जाता है मैंने आपको पहली बताया था spermatoria की जिनको problem होती है Importancy is the Belmarcino symptom of this newfalutium medicine जिस patient को importancy आ जाती है पूरी तरह से नपुंसक हो जाते है तो newfalutium medicine का यूज किया जाता है करना सब कुछ चाते है कर कुछ नहीं पाचे newfalutium medicine is the golden medicine एक बात इस बात को आप विसे ध्यान रखेगा पूरी तरह से erection चले जाते है erection प्रॉपर तरीकर से नहीं आते तो erection को लाने के लिए newfalutium medicine का यूज किया जाता है इस बात का आपको विसे ध्यान रखना है यदि हम बात करें डाइरिया की तो डाइरिया एगनस कास्टस में भी पाया जाता है और डाइरिया newfalutium में भी पाया जाता है पर डेलापन newfalutium का बेल मारकी नोट सिम्टम है टाइफाइट के बाद कमजोरी और डाइरिया के बाद कमजोरी only for newfalutium में भी यूज की जाती है कई बार डाइरिया भी होता है पेशेंट्स को उतनी जादा कमजोरी नहीं आती है और उसके बाद इंपोटेंसी होती है तो पेशेंट्स को एगनस कास्टस मेडसिन दी जाती है इस बात का विशिद्यान रखा जाता है और तमाम जो ये मेडसिन होती है एक दूसरे के सिम्टम्स को मेज करते हुए चलती है पर कुछ ऐसे डिफ्रेंस होते हैं जिसको डॉक्टर काउंड करके सिम्टम्स को काउंड करके पेशेंट्स के लक्षण को मेज करके यदि पेशेंट्स को मेडसिन दी जाती है तो पेशेंट्स की जो कंप्लेंस होती है वहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाती है इस मेडसिन का यूज जो है हमें देखने को नहीं मिलते हैं, जिस तरह से धीरे-धीरे सरीर में कमजोरी आई है, उसी तरह से धीरे-धीरे सरीरी कमजोरी ठीक होती है, इस बात का विसे ध्यान रखा जाता है, पर कुछ परेज आपको अवश्य करने चाहिए, इस बात का आपको विसे ध्यान रखना जाता नोन पेच का सेवन इस medicine जब भी आप शेवन करते हैं medicine का तो non page का आपको use नहीं करना है अल्कुहल का सेवन आपको नहीं करना है सिगरेट तमाखु वगेर आप खाते हैं तो इस medicine का शेवन नहीं करना है तो results आपको उतने अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं 50% डिजल आपको 50% डिजल आपको देखने को मिलेंगे 100% डिजल आपको देखने को नहीं मिलेंगे इस बात का विसे ध्यान रखना है होमोपेथिक मैडिसीन इदी साथ में लेते हैं तो कच्छा प्याच कच्छा लैसून का सीवन नहीं किया जाता है इस बात का आपको विसे ध्यान लखना चाहिए, यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी confusion है, तो live clinic में join करके आप हमारी live clinic में अपने question का answer पूछ सकते हैं, यदि आप इसी तरह से समश्या से काफी लंबे समय से ग्रसित हैं, यदि online consultancy लेना चाहते हैं, discussion box के नीचे पूरी जानकारी दी गई है, इसके में अपना वाटसर नंबर दे देता हूँ, आप हमसे भी online consult कर सकते हैं, आसे करता हूँ दोस्तों यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक like करिएगा, red color की बिटन दबा कर चैनल को subscribe करके, well icon की घंटी को प्रेस कर देजीगा, त ताकि सभी latest medicine की update सबसे पहले आपको मिल सके, दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलिंगे नेक्स की वीडियो में तब तक लिए, जैन, जै भारत, बंदे, मादरा